दोस्तों आइए इस video में हम देखते हैं कि हम अपने snapchat पे भेजे हुए यानी सेंड किए गए photos, videos, चाहे इमोजीज हो चाहे messages, chats हो, उसको कैसे हम permanently delete करते हैं, यानी जो हम उससे किसी को सेंड कर चुके हैं उसको कैसे हम permanently delete करते हैं, इस video में हम देखने वाले हैं। मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी मैक्रो चैनल। तो हम snapchat ऐप को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, फिर नीचे हम chats पर क्लिक करेंगे मैप्स के बगल में, वहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये सब सारे हमारे फ्रेंड्स हैं। तो लेट्स से हम रुचिका जैन, इनको मैंने कई सारे messages और snaps भेजे हुए हैं, तो उनको क्लिक करते हैं और उनको हम डिलीट करेंगे। तो देखिए ये सब देखिए इमोजीज और ये रेड और पर्पल में जो दिखा रहा है delivered, इसका रेड होता है फोटो और पर्पल होता है वीडियो। तो फोटो वीडियो भी हमने सेंड किए हुए हैं, ये messages हो गए हैं और उसके बाद से हमने ये इमोजीज वगैरह भी सेंड किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो इनको डिलीट करने के लिए चलिए हम हमको आपको डिलीवर करके दिखाई दे रहा हूँ फोटो वीडियो कैसे होता है। यहाँ पर मैं कैमरा के सामने यहाँ से कोई लेट से इग्नोर कर दीजिए कैसा भी फोटो आ रहा है, मैं वैसे ले रहा हूँ रूम का। ठीक है, ये तो फोटो हो गया, इसको सेंड पर क्लिक करेंगे तो देखिए रेड आ रहा है, delivered, फोटो के सामने वैसा आता है रेड। और ये वीडियो है, लेट से दो तीन सेकंड का वीडियो बना के फिर नीचे सेंड के बटन पर क्लिक कर देते हैं तो देखिए सेंडिंग, ये पर्पल आ रहा है, ये वीडियो है। तो photos रेड में आते हैं, videos पर्पल में आते हैं और बाकी आप टेक्स्ट जान ही रहे हैं। तो इनको टेक्स्ट हम हाई वैसे लिख के दिखा देते हैं और इन तीनों को हम डिलीट करते हैं, पहले का जो है वो छोड़िए। तो ये हो गया हम फोटो वीडियो और टेक्स्ट यानी मैसेज। तो इनको डिलीट करने के लिए अलग तो हम क्या करेंगे, जैसे लेट्स हमें फ़ोटो को डिलीट करना है तो फोटो को डिलीट करना उस पर टैप करेंगे और डिलीट का ऑप्शन आएगा, तुरंत डिलीट, फिर दोबारा डिलीट का ऑप्शन आएगा, डिलीट स्नैप का डिलीट कर देंगे। ऐसा ही सेम वीडियो का है, वीडियो उस पर टैप करेंगे फिर डिलीट का ऑप्शन आएगा, फिर दोबारा वही आएगा डिलीट, तो डिलीट हो गया। लेकिन messages में कुछ और ऑप्शन आता है, messages पे हम टैप करते हैं, लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आ जाएगा save in chat, delete copy. तो हम डिलीट करना है तो डिलीट कर देंगे, फिर दोबारा डिलीट चैट पर क्लिक कर देंगे तो ये permanently delete हो चुका है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे chats वगैरह, ये इमोजी है हमने भेजा हुआ है जी, इसको भी ऑप्शन आता है सेव इन चैट डिलीट, तो डिलीट पर क्लिक कर देंगे, डिलीट चैट, तो ये भी डिलीट हो गया। तो ऐसे हम कुछ भी permanently delete कर सकते हैं। आपने सब देख लिया है। फोटो वीडियो डिलीट करने के लिए डिलीट का ऑप्शन आएगा अलग तरीके से, और जो टेक्स्ट होता है उसमें आता है सेव इन चैट और डिलीट का ऑप्शन। तो ये रहा पूरा प्रोसेस और ये permanently delete हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, चाहे उन्होंने ओपन किया हो यानी हमारा स्नैप या मैसेज वगैरह देखा हो चाहे ना देखा हो, हम जो डिलीट करेंगे वो permanently delete हो जाएगा। अगर नहीं देखा उन्होंने तो दोबारा नहीं देख पाएंगे। I hope कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टाटा।